नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का इस सेशन में। होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। मैं हूं virendra singh। तो जी हाँ, बीते कुछ घंटों में ऐसी एक घटना हुई है जिसे देखकर जो है वो आपके माइंड में काफ़ी कन्फ्यूजन है, काफ़ी बच्चे जो है वो काफ़ी इनसिक्योर फील कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा अफरा तफरी का माहौल भी बचा मन, मचा हुआ है। तो आखिर में अफरा तफरी जो आपके मन में चल रही है उसके लिए जो है मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और आप थोड़ा लॉजिकली सोचेंगे तो आपका खुद जवाब मिल जाएगा, लेकिन ऐसे सिचुएशन में हम लॉजिकली सोचते नहीं है। हुआ कुछ यूँ कि पेपर लीक के मामले में देखते हुए UGC NET ने अपना एग्ज़ाम एक दिन पहले जो है वो रद्द कर दिया। ये मामला जो है एक दिन पहले का कि UGC NET का एग्ज़ाम होने वाला था और कुछ सेंटर्स पे जो है एजुकेशन मिनिस्ट्री ने उन्हें लगा कि पेपर लीक हो सकता है तो उन्होंने एग्ज़ाम को रद्द कर दिया। हालांकि एग्ज़ाम दोबारा कंडक्ट होगा, लेकिन अब कब कंडक्ट होगा, चीज़ें होंगी, अब उस तरीके से करने के लिए जो है कुछ दिनों का वक्त तो लगेगा ही लगेगा। लेकिन UGC NET exam cancel होने के बाद जो है एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये हुई कि CSIR जो नेट है उसमें कई लोग जो है काफ़ी कंफ्यूज हो गए कि क्या हमारा एग्जाम भी कैंसिल हो जाएगा, और कुछ तो खुशियाँ भी मना रहे हैं कि चलो एग्जाम कैंसिल हो जा रहा है। भाई एग्जाम कैंसिल होगा भी तो आगे तो होगा एग्जाम, चाहे अभी कैंसिल हो भी जाए तो आगे तो होगा। पास करोगे, क्लियर करोगे तभी तो पीएचडी करोगे कि एग्जाम टाल के जो है सब जो है कर जाओगे। तो खुशियां मनाने का कोई फायदा तो है नहीं, एग्जाम तो आज नहीं तो कल देना ही देना है। तो ये माइंड मेकअप कर लो कि अगर प्रिपरेशन है तो एग्जाम तो देना ही है। अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं कि देखो, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में ये बताया था कि जो है कि लीक या जिसे बोलते हैं हाईजैकिंग, वो तीन लेवल पे होता है मोस्टली। पहला जो लेवल मैंने बताया था वो था पेपर लीक या पेपर हाईजैकिंग, जिसमें कि पेपर को आउट किया जाता है। कुछ ग्रुप ऑफ पीपल्स होते हैं, इंटरकनेक्टेड पीपल्स होते हैं, वो हाई प्रोफाइल लोग भी हो सकते हैं, लो प्रोफाइल लोग भी हो सकते हैं, वो पेपर को बेचते हैं। और जब पेपर को बेचते हैं तो उस पेपर में वो पेपर का ऑफलाइन होना बहुत जरूरी है। मतलब जब एग्जाम ऑफलाइन होता है तो पेपर जो है वो पेपर मोड में होता है, और इस वजह से जो है वो कहीं ना कहीं क्या होता है कि आप उसे ऑफलाइन मोड में जो है वो भेज, बेच पाते हैं कि ये पेपर ले लो और ये क्वेश्चन ले लो, इस तरीके से काम होता है। दूसरी हाईजैकिंग जो मैंने बताई थी वो थी पीपल हाईजैकिंग या पर्सन हाईजैकिंग, जिसमें कि कोई एक जो है पर्सन की जगह दूसरा पर्सन आके बैठता है। इतने तरीके से जो है वो जालसाजी की जाती है। हालांकि ये मुन्ना भाई एमबीबीएस वाला केस जैसा आप समझ सकते हो। और तीसरी हाईजैकिंग होती है सेंटर हाईजैकिंग, जिसमें पूरा का पूरा सेंटर ही लिप्त होता है। हालांकि उस सेंटर में सारे के सारे बच्चों के साथ चीटिंग नहीं करवाई जाती, लेकिन सेंटर का जो ओनर है या सेंटर ही पूरा इन्वॉल्व होता है चीटिंग करवाने में। तो अब इस पर्टिकुलर एग्जाम यानी UGC NET का एग्जाम और CSIR-NET के एग्जाम में अगर डिफरेंस देखोगे तो UGC NET का एग्जाम पेपर मोड में होने वाला था, और पेपर मोड में होने वाला था इसलिए जो है उसमें तीन पॉसिबिलिटी थी हाईजैकिंग की। पहला सेंटर हाईजैकिंग, उसके बाद पर्सन हाईजैकिंग और पेपर हाईजैकिंग, जो कि सबसे ज्यादा जो है ईजी होता है पेपर को हाईजैक करना। और कोई भी, क्योंकि कई सारे सेंटर्स पे पेपर को पहुंचाया जाता है और ड्यूरिंग द ट्रांजिशन पेपर को लीक कराना या पेपर से स्कैन करना, चीजें करना या उसे थोड़ा छेड़खानी करना आसान हो जाता है। लेकिन आपका जो एग्जाम होने वाला है वो ऑनलाइन होने वाला है, आपका एग्जाम ऑफलाइन नहीं हो रहा है। आप ऑनलाइन एग्जाम देंगे तो ऑनलाइन एग्जाम में एक हाईजैकिंग यानी एक लीक का जो कह सकते हैं कि पॉसिबिलिटी है वो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी, यानी पेपर लीक का पॉसिबिलिटी बहुत कम है, क्योंकि ऑफलाइन कोई पेपर है नहीं जो कि किसी के पास जा रहा है, वो ऑटोमेटिकली जब सिस्टम ऑन होगा और सिस्टम जनरेटेड है तो आपको मिलेगा। अब इस केसेस में जो है दो ही पॉसिबिलिटी बनती है, या तो पर्सन हाईजैकिंग हो या तो सेंटर हाईजैकिंग हो। और जिस तरीके से मामला चल रहा है पर्सन और सेंटर हाईजैकिंग भी थोड़ा सा इस वक्त मुश्किल होगा, क्योंकि थोड़ा बहुत भी किसी ने करने की कोशिश करी और पकड़ा गया तो फिर बहुत अच्छा खासा जो है वो उसके ऊपर केस लग जाएगा। इसलिए जो है कोई भी अगर करना भी चाह रहा होगा तो थोड़ा खुद को अवॉइड करेगा इस एग्जाम में। तो आप CSIR एग्जाम के लिए थोड़ा लॉजिकली सोचिए, मतलब इतना अफरा तफरी का माहौल दिमाग में ना बनाइए और क्रिएट भी मत करिए अपने आसपास, क्योंकि इससे कोई फायदा नहीं है। अगर आप लॉजिकली सोचेंगे तो CSIR UGC का नेट का एग्जाम जो है होगा, उसमें पॉसिबिलिटी कम है। हालांकि देखो अब कहीं पे कुछ ऐसे इंसिडेंट आ जाते हैं और एग्जाम कैंसिल हो जाता है तो उसके लिए कुछ किया नहीं जा सकता, लेकिन the chances are very low, very very low. ऐसा होना बहुत मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि पेपर बेस्ड एग्जाम नहीं है, इसलिए पेपर हाईजैकिंग का मामला, क्योंकि ज्यादातर नीट में भी पेपर हाईजैकिंग ही बिहार में देखने को मिला, वही जो है वो राजस्थान में देखने को मिला, तो वो जो पेपर हाईजैकिंग है वो नहीं हो पाएगी। पर्सन और, और सेंटर हाईजैकिंग भी देखने को मिला हालांकि, लेकिन यहाँ पे जो है वो थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है। तो इसलिए जो है वो आप अपने एग्जाम की तैयारी करें और अपने माइंड में जो ये ऊल जुलूल के थॉट्स आ रहे हैं और थॉट्स आ भी रहे हैं और आप अपने दोस्तों के साथ डिस्कस करके उन्हें भी डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो कृपया करके ये ना करें, क्योंकि एग्जामिनेशन मोस्ट प्रोबेबली होगा और एग्जामिनेशन मोस्ट प्रोबेबली होगा तो आप उसी की तैयारी करके चलें, ठीक है। सो ये रही एक छोटी सी अपडेट और आप दिमाग में इस चीज़ को रखे रहिए, क्योंकि कई बार माइंड में जो है वो इन्फॉर्मेशन ऐसा रहता है कि भैया हम कुछ सोच रहे हैं और उसी सोच को सच मान के अपना प्रिपरेशन खराब कर लेते हैं। लास्ट डेज चल रहे हैं, अपनी एनर्जी को डबल करिए, दिखाइए कि आप में कितना जज्बा, कितना जुनून है और CSIR को क्रैक करने की जो है अपनी पूरी कोशिश लगा दीजिए। तो इसी के साथ मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपसे अलविदा कहता हूँ। जय हिंद।